दोस्तों, इंडिया अपना T20 world cup का ऑफिशियल स्क्वाड अनाउंस कर चुके हैं, जो कि स्क्रीन के ऊपर आप देख ही सकते हैं। इस वीडियो में हम इसी स्क्वाड को डिटेल में एनालिसिस करेंगे, क्या-क्या गलती मुझे लगता है कि इंडिया टीम ने किया है और क्या-क्या गलती वो अभी भी सुधार सकते हैं, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। Plus playing 11 with batting order क्या हो सकता है एंड क्या होना चाहिए वो भी मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। Plus points and negative points इस स्क्वाड के क्या-क्या होने वाले हैं, क्या इस स्क्वाड में ऐसे बॉलर्स हैं जो कि T20 world cup Australia में जाके डिफेंडिंग चैंपियंस ऑस्ट्रेलिया को हरा सकते हैं और इंडिया क्या इस बार जीत सकते हैं, मैं क्या सोचता हूँ वो भी मैं आपको सब कुछ बताऊँगा। तो वीडियो में आखिर तक ज़रूर से बने रहिएगा। अच्छा, कंप्लीट स्क्वाड को तो आप पहले ही देख चुके हैं। स्टैंड बाई प्लेयर्स के बारे में बात कर लेंगे। दीपक चहर, मोहम्मद शमी एंड रवि बिश्नोई जैसे प्लेयर्स को स्टैंड बाई में रखा गया है, ठीक है। अब देखो, इंजरी अपडेट के बारे में बात करेंगे। Obviously Ravindra Jadeja completely world cup के शेड्यूल से बाहर हो चुके हैं। हालांकि हार्दिक पांड्या, अर्शदीप सिंह एंड भुवनेश्वर कुमार को हल्का फुल्का निगल है, जो कि ऑस्ट्रेलिया एंड साउथ अफ्रीका का जब इंडिया टूर करेगा तब ये एनसीए में जाके उनका रिहैब कंटिन्यू होगा, ठीक है ना। तो hopefully Hardik, Arshdeep and Bhuvneshwar Kumar world cup के पहले या फिर वर्ल्ड कप तक कंप्लीटली फिट हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब Squad Analysis शुरू करते हैं, ठीक है। अब देखो, यहाँ पे बैट्समैन सेक्शन में आपको कौन-कौन दिखेंगे जो कि प्योर बैटर है टीम में। विराट कोहली है, रोहित शर्मा है, सूर्य कुमार यादव है और केएल राहुल है। ये चार इनके तरफ से मेन एंड प्योर बैटर होने वाले हैं। विकेट कीपर दो हैं इनके पास, ऋषभ पंत एंड दिनेश कार्तिक, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में कौन-कौन है? हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल एंड दीपक हुड्डा को ये लेके जा रहे हैं इस बार Australia T20 world cup के लिए। राइट आर्म पेसर्स कौन-कौन है? भुवनेश्वर कुमार, jasprit bumrah एंड हर्षल पटेल है, ठीक है। लेफ्ट आर्म पेसर एक ही है, अर्शदीप सिंह। ऑफ स्पिनर कौन है? रवि अश्विन है इनके पास। यहाँ पे लेग स्पिनर है Yuzvendra Chahal, left arm orthodox spinner है अक्षर पटेल, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करेंगे इंडिया टीम का वर्ल्ड कप में PLAYING 11 with batting order क्या होने वाला है उसके बारे में। देखो, दो मॉडल मैं आपको दिखाऊंगा, एक मॉडल जो कि होने वाला है, दूसरा मॉडल जो कि होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। फर्स्ट मॉडल है जो कि आपको दिखेगा playing 11 with batting order T20 world cup में इंडिया की तरफ से, जहां पे केएल राहुल एंड रोहित शर्मा ही ओपनिंग करते हुए आपको दिखेंगे। विराट कोहली आएंगे नंबर 3 पे, सूर्य कुमार यादव नंबर 4 पे, ऋषभ पंत नंबर 5 पे, हार्दिक पांड्या नंबर 6 पे। यहाँ पे हार्दिक भी नंबर 5 पे आके ऋषभ थोड़ा सा नीचे आ सकते हैं नंबर 6 पे, दिक्कत नहीं है, ठीक है। दिनेश कार्तिक मेरे हिसाब से खेलेंगे, दीपक हुड्डा को शायद ना खिलाए शुरुआत के मैचेस में, दिनेश कार्तिक ही एज ए फिनिशर खेलेंगे। फिर भूबी एंड हर्षल पटेल में से कोई एक खेलेंगे, बुमराह तो खेलेंगे ही, युजवेंद्र चहल एंड अश्विन में से एक खेलेंगे, ज़्यादा चांसेस चहल के होंगे क्योंकि टीम में कोई खास लेग स्पिनर है नहीं, और अर्शदीप सिंह तो खेलेंगे ही।
तीन जो मेन पेसर होने वाले हैं, अर्शदीप, बुमराह एंड भुवी एंड हर्षल में से कोई एक, ठीक है, ये तीन इनके पेसर। फोर्थ पेसर होंगे हार्दिक पांड्या, और ये रोल हार्दिक पांड्या को काफ़ी ज़्यादा सूट करता है जब ये एज अ फोर्थ पेसर खेलते हैं, ठीक है। मेन स्पिनर इनके तरफ से होने वाले हैं मेनली युजवेंद्र चहल ही, उन, उनके साथ साथ यहाँ पे दिक्कत दे सकते कौन, रविचंद्रन अश्विन, जिनका खेलने का चांसेस कम है। इनको कब खिलाया जाएगा? जब सामने किसी टीम के पास लेफ्ट हैंड बैटर ज़्यादा होंगे तब शायद चहल को बिठा के अश्विन को खिलाया जाए। अब आप मुझसे पूछ सकते हैं सिर्फ एक ही स्पिनर खेलेगा? भाई ऑस्ट्रेलिया में मैच है जहाँ पे पेस एंड बाउंस ज़्यादा मिलता है, स्पिनर्स के लिए उतना ग्रिप एंड टर्न आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो हर टीम ना सिर्फ एक ही मेन स्पिनर के साथ उतरेगा, ठीक है। अब बात करेंगे मॉडल टू के बारे में, जो मेरे हिसाब से इंडिया का PLAYING11 with batting order होना चाहिए। क्यों? देखो, रोहित शर्मा के साथ विराट कोहली मेरे हिसाब से ओपनिंग करना चाहिए, सूर्य कुमार यादव को नंबर तीन पे आना चाहिए, क्योंकि केएल राहुल का फॉर्म बिल्कुल भी अच्छा नहीं चल रहा। ओपोनेंट इंडिया के टॉप ऑर्डर को टारगेट करेंगे कि अगर जल्दी आउट हम कर देते हैं एंड प्रेशर में ला सकते हैं इंडिया टीम को पावर प्ले में ही, तो फिर इंडिया टीम स्ट्रगल करेगा, ठीक है। तो अगर पावर प्ले को यूज़ करना है तो विराट कोहली जिस तरीके से फॉर्म में आए हैं वो टॉप ऑर्डर में प्रमोट हो सकते हैं, या फिर स्काई भी अगर ओपनिंग करे मुझे दिक्कत नहीं है, विराट कोहली नंबर तीन पे खेले मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बट राहुल को ओपनिंग मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए रीसेंट फॉर्म को देखते हुए, ठीक है। यहाँ पे रोहित शर्मा तो ओपनिंग करेंगे ही, फिर राहुल मेरे हिसाब से चार पे आएंगे, पांड्या पाँच पे आने चाहिए, ऋषभ पंत नंबर छः पे, दिनेश कार्तिक नंबर सात पे, ठीक है। भूबी और हर्षल में से कोई एक ज़्यादा मैं हर्षल पटेल को प्रेफर करूँगा जो कि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है। भुवनेश्वर कुमार एशिया कप में उतना कुछ खास डेथ ओवर्स में बॉलिंग नहीं किए हैं, हालांकि डेथ ओवर्स का ज़्यादा जिम्मेदारी इस बार बुमराह एंड अर्शदीप सिंह पे ही होगा, एंड युजवेंद्र चहल मेरे हिसाब से शुरुआत करेंगे एंड करनी भी चाहिए अश्विन के ऊपर, ठीक है। अच्छा, बात करेंगे पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में। देखो, स्क्वाड तो अनाउंस हो चुका है, इस स्क्वाड में कौन से कौन से पॉजिटिव पॉइंट्स हैं कौन से कौन से नेगेटिव पॉइंट्स हैं, क्योंकि ओपोनेंट्स नेगेटिव पॉइंट्स को टारगेट करेंगे और इंडिया को सोचना है कैसे हम अपने पॉजिटिव पॉइंट्स को यूज़ कर सकते हैं और नेगेटिव पॉइंट्स को कम कर सकते हैं, ठीक है। तो पॉजिटिव पॉइंट्स में क्या है, विराट का स्ट्रॉन्ग कमबैक जो उन्होंने एशिया कप में किया, एकदम आखिर वाले मैच में सौ किया, जिससे उनका कॉन्फिडेंस काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हुआ होगा और हमें मे बी दो हज़ार सोलह वाला जो विराट कोहली था वो इस बार फिर से दिखे ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड्स पे, और वैसे भी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट एंड ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड्स पे उनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और स्काई का 280 डिग्री शॉट्स इन सारे वेन्यूज़ पे आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि बड़ा ग्राउंड है और ये बड़ा ग्राउंड को काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। हार्दिक का बैटिंग एंड बॉलिंग से जिस तरीके से इम्प्रूवमेंट हमें दिखा है, इसलिए ये वाला पॉइंट मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये अब एज अ फोर्थ पेसर खेलेंगे, जब इन पे ज़्यादा प्रेशर नहीं होगा कि चार ओवर कंप्लीट डालने का एंड डिलीवर करने का। जब वो एशिया कप में खेल रहे थे एज अ थर्ड पेसर खेल रहे थे और इनको पता था कि मुझे चार ओवर डालने ही हैं चाहे कुछ भी हो जाए, तो इनके ऊपर प्रेशर ज़्यादा था डिलीवर करने का। अब वो प्रेशर नहीं होगा तो हार्दिक अपने हिसाब से परफॉर्मेंस कर सकते हैं। बुमराह इंजरी से वापस आ रहे हैं बट बुमराह नाम ही काफ़ी है, death over specialist and perfect wicket taker India के तरफ से शुरुआत के ओवर में भी एंड डेथ में तो ऑब्वियसली, ठीक है। नेक्स्ट दिनेश कार्तिक का फॉर्म जिस तरीके से वो इनिंग को फिनिश कर रहे हैं as a specialist finisher India के करंट टीम में जगह बना चुके हैं। अगर 30 टू 35% मैचेस भी वो उस तरीके से फिनिश करके इंडिया टीम को इस बार T20 world cup में दे सके, बहुत ज़्यादा बूस्ट इंडिया के बैटिंग ऑर्डर को मिल जाएगा, ठीक है। डेथ ओवर्स में बुमराह एंड अर्शदीप, सोचिए बुमराह एंड अर्शदीप एक साथ डेथ ओवर्स में डाल रहे हैं, कितना बढ़िया होगा और ओपोनेंट टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करेंगे डेथ ओवर्स में बड़ा हिट मारने पे, ठीक है। दोस्तों आपको क्या लगता है इस स्क्वाड को देखने के बाद क्या चेंजेस होने चाहिए, कौन सा टीम इस बार T20 world cup जीतेगा, इंडिया के चांसेस कितने हैं, क्या आपका सजेशन है, सब कुछ आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से करूंगा। अच्छा चलिए बात कर लेते हैं नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में भी, क्योंकि जो ओपोनेंट है ना वो इंडिया टीम के यही नेगेटिव पॉइंट्स को ढूंढ ढूंढ के निकालेंगे एंड उनको टारगेट करेंगे, ठीक है। अब देखो नेगेटिव पॉइंट्स में क्या है, रोहित एंड राहुल का recent form specially top order में, क्योंकि ये दोनों ओपनिंग करते हैं एंड एशिया कप में एक एक पार्टनरशिप शायद से 50-60 के ऊपर रहा था, ठीक है, वो पाकिस्तान वाला सेकंड वाला मैच। बाकी कोई खास परफॉर्मेंस ये टॉप ऑर्डर से नहीं आया है, ना ही राहुल ज़्यादा अच्छे से चले हैं ना ही रोहित, एक आधा परफॉर्मेंस दोनों से ही आया है बट दोनों एक साथ सिर्फ एक ही मैच में चले हैं। तो ये थोड़ा सा वरीसम है क्योंकि ओपोनेंट टीम के जो स्ट्राइक बॉलर्स हैं पावर प्ले में जो डालते हैं वो यही ओपनिंग पेयर को टारगेट करेंगे, ठीक है। मुझे लगता है इनको क्या करना चाहिए कि वैसे भी ये आउट ऑफ फॉर्म है दोनों, तो ये सीधा बॉल हिट द बॉल वाला जो रॉय एंड बेरिस्टो इंग्लैंड की तरफ से करते हैं ना वो कर सकते हैं। वैसे भी तो ये आउट हो ही रहे हैं, तो ये क्या कर सकते हैं, 10-12 बॉल खेल के 30-35 रन्स या फिर 25 टू 30 करके अगर आउट हो जाए तो लगभग 60 फॉर 2 इन 4 ओवर्स और 4.5 ओवर्स उतना बुरा स्टार्ट इंडिया के लिए नहीं होगा, ठीक है। बाकी जो आने वाले बैटर हैं नंबर 3 पे नंबर 4 पे, वो आके एक स्टेबल पारी खेल सकते हैं। या फिर जैसा कि मैंने बोला और एक काम इंडिया कर सकता है, आइदर स्काई के साथ रोहित और विराट के साथ रोहित ओपनिंग कर सकते हैं और राहुल को नंबर 4 पे भेज सकते हैं, बट वो हाईली अनलाइकली है, ठीक है। ऋषभ पंत का रीसेंट फॉर्म उतना खास नहीं रहा है एशिया कप में, बट होपफुली ये कमबैक करेंगे, देखना पड़ेगा। बट वो नंबर 4 नंबर 5 पे आके डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं T20 फॉर्मेट में। टेस्ट में तो अपना नाम वो बनवा ही चुके हैं, ओडीआई में भी ठीक ठाक कर लेते हैं, बट T20 में अब तक उतना बेहतरीन तरीके से खुद को प्रूफ नहीं कर पाए हैं, ठीक है। अब देखो मेन स्ट्राइक स्पिनर कौन है इंडिया टीम का, मैं अगर आपसे पूछूंगा आप चहल का ही नाम बोलोगे ना, क्योंकि रवि बिश्नोई तो स्टैंड बाई में है, वो तो PLAYING11 में फीचर नहीं करेंगे, तो चहल जो है विकेट नहीं निकाल पा रहे हैं कंसिस्टेंटली, और मिडिल ओवर्स में अगर विकेट नहीं निकाल पाएंगे तो किसी भी ओपोनेंट को आप रोक नहीं पाएंगे, ठीक है। और फोर्थ जो नेगेटिव पॉइंट है मेरे हिसाब से जो कि इंडिया को दिक्कत दे सकते हैं वो है भुवी का रीसेंट फॉर्म। अगर भुवी खेलते हैं और अगर हर्षल खेलते हैं, इंजरी के बाद वापस आ रहे हैं, पता नहीं कैसा फॉर्म होगा कैसा नहीं। वो रिसेंटली जो साउथ अफ्रीका एंड ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट टूर होगा वहाँ पे हमें पता चल जाएगा। फिलहाल ये जो स्लॉट है ना थर्ड पेसर का, वो थोड़ा सा डाउटफुल है एंड अंडर स्क्रूटिनी रहेगा जब साउथ अफ्रीका एंड ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट सीरीज़ खेला जाएगा। दोनों ही होम सीरीज़ है जो कि इंडिया में ही खेले जाएंगे, ठीक है। दोस्तों सब कुछ मैंने आपको बता दिया जितना मैंने एनालिसिस किया है स्क्वाड को देखते हुए, plus points, negative points, playing 11 क्या हो सकता है एंड क्या होना चाहिए, सब कुछ बता दिया। अब मेरा टेक क्या है, देखो first point, Deepak Chahar and Mohammed Shami जैसे क्वालिटी एंड एक्सपीरियंस्ड बॉलर को आप स्टैंड बाई पे नहीं रख सकते जब आप आईसीसी लेवल का कोई टूर्नामेंट खेलने जा रहे हैं, ठीक है। माना के बुमराह आ गए हैं, माना के हर्षल पटेल आ गए हैं, अर्शदीप सिंह का भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, बट स्क्वाड में मेरे हिसाब से मोहम्मद शमी एंड दीपक चहर में से कोई एक या फिर दोनों के दोनों को रहना चाहिए था, ठीक है। बाकी रवि बिश्नोई जैसे क्वालिटी स्पिनर मेरे हिसाब से अश्विन के जगह होना चाहिए था, क्योंकि रवि बिश्नोई एक गेम चेंजर है, एक एक्स फैक्टर है। जिस तरीके से वो गुगली डालते हैं स्पेशली ऑस्ट्रेलिया जैसे पिचेस पे जहाँ पे ग्रिप एंड टर्न उतना नहीं होता, वो स्किट करता है बॉल, स्पिनर्स का भी बॉल स्किट करता है, तो वहाँ पे ये गुगली जो वो तेज़ तेज़ डालते हैं बहुत ज़्यादा एक्स फैक्टर बन सकते थे। और थर्ड पॉइंट मैंने ऑलरेडी आपको बोल चुका हूँ कि रोहित के साथ आइदर स्काई और विराट को ओपनिंग करना चाहिए। अगर केएल राहुल ओपनिंग करेंगे तो मेरे हिसाब से दिक्कत होगा India team को ही, जो आपने एशिया कप में कंटिन्यूअसली देखा, और शायद वर्ल्ड कप में भी अगर वर्ल्ड कप तक केएल राहुल अपना फॉर्म रिटेन नहीं कर पाते हैं तो वही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अच्छा, फाइनल क्वेश्चन ये है, क्या मुझे लगता है इस बार T twenty world cup India जीत सकते हैं डिफेंडिंग चैंपियंस को उनके ही होम ग्राउंड पे जाके? क्या इंडिया इस स्क्वाड एंड इस PLAYING11 के साथ हरा सकते हैं? मेरे हिसाब से चांसेस काफ़ी कम है, क्योंकि टॉप ऑर्डर में केएल राहुल का फॉर्म, जो थर्ड पेसर है भूबी एंड हर्षल पटेल, उनका फॉर्म कैसा रहेगा, कैसा वो डिलीवर कर सकते हैं, वो अंडर स्क्रूटिनी अभी भी है। मिडिल ओवर्स में युजवेंद्र चहल कितना विकेट निकाल पाएंगे वो अभी भी मेरा डाउट है, ठीक है। और ये सारे जो नेगेटिव पॉइंट्स हैं ना, वो जो ओपोनेंट है वो टाइम टू टाइम इंडिया को हॉन्ट करेंगे एंड इंडिया के इन्हीं नेगेटिव पॉइंट्स को टारगेट करेंगे। अगर मैं इंडिया का ओपोनेंट होऊंगा ऑब्वियसली मैं इन्हीं सारे पॉइंट्स को पहले टारगेट करूंगा।
जो साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट और ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट दो होम सीरीज़ इंडिया अभी खेलने वाले हैं, उनमें अगर इन सारे सवालों के जवाब मिल गए एंड स्क्वाड में अगर इक्का दुक्का कोई चेंजेस हुआ तो बहुत अच्छा, जैसे कि शामी एंड दीपक चहर में से कोई एक अगर अंदर आ जाए, इंडिया को समझ में आ जाए कि के राहुल का फॉर्म अब तक वापस नहीं आया है तो थोड़ा सा उनको डिमोट कर दे, क्योंकि एज अ वाइस कैप्टन वो तो खेलेंगे ही PLAYING11 में, कहाँ पे खेलते हैं वो इंडिया का फेट डिसाइड कर सकता है। और युजवेंद्र चहल उत्तम विकेट नहीं निकाल पा रहे हैं, क्या रवि बिश्नोई को स्टैंड बाई से सीधा PLAYING11 में मौका मिलेगा? चांसेस कम है। तो युजवेंद्र चहल के साथ ही अगर वो जाते हैं तो चहल को डिलीवर करना पड़ेगा ऑन द पिच, ठीक है। बाकी ऋषभ पंत के ऊपर हम अपना इतना डिपेंडेंसी दिखा रहे हैं, बट नंबर चार नंबर पाँच पे अब तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट में वो डिलीवर नहीं कर पाए हैं। तो ये कुछ जो पॉइंट्स है मुझे थोड़ा सा चिंता दे रहा है और मैं फ़िलहाल बोलूँगा पलड़ा थोड़ा सा ऑस्ट्रेलिया का ही भारी है। अगर ऑस्ट्रेलिया के साथ इंडिया का फाइनल होता है तो शायद ऑस्ट्रेलिया इन सारे चीज़ों के ऊपर टारगेट करके आएंगे और तब तक अगर इन सारे सवालों के जवाब नहीं मिलते हैं तो इंडिया को शायद इस बार भी T20 world cup champion बनने का सपना अधूरा ही रह जाएगा। आपको क्या लगता है? आप अपना जो ये है कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा आपका सजेशन क्या है या फिर क्या चेंजेस हो सकते हैं, आपको क्या लगता है कि इंडिया जीतेगा, कौन सा टीम जीतेगा, आपको क्या लगता है और क्यों, सब कुछ आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताइएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से करूँगा।